विनीता गुप्ता, राजकीय महिला पॉलिटेक्निक महाविद्यालय, subject entrepreneurship and parlour management में TOPIC MARKETING OF COSMETICS के बारे में बताऊंगी। MARKETING OF COSMETICS के बारे में बात करने से पहले हम मार्केटिंग क्या है, मार्केटिंग के उद्देश्य क्या हैं और मार्केटिंग की क्या विशेषताएं हैं, इसके बारे में बात करेंगे। मार्केटिंग किसी भी व्यवसाय का महत्वपूर्ण अंग मार्केटिंग है। इसका तात्पर्य अपने माल या उत्पाद को बाजार में बेचना है। कोई भी उद्योग अपने उत्पाद को यदि लाभ के साथ बाजार में नहीं बेच सकता है तो वह व्यवसाय अधिक दिनों तक नहीं चल सकता है। अतः कोई भी नया उद्योग लगाने से पहले यह जान लेना अत्यंत आवश्यक है कि उत्पादित वस्तु लाभ के साथ बाजार में बिक सकती है या नहीं, क्योंकि मार्केटिंग एक सतत या निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। मार्केटिंग का अर्थ, मार्केटिंग शब्द से अभिप्राय वस्तु के क्रय विक्रय से नहीं वरन उन समस्त क्रियाओं से भी है जो किसी वस्तु के उत्पादन से लेकर उपभोग तक संपादित की जाती है। मार्केटिंग को विज्ञान इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें उपभोक्ता व्यवहार, वितरण, माध्यम, विज्ञापन, मूल्य निर्धारण आदि के बारे में नियम व उपनियम बने होते हैं जो शोध एवं अनुसंधान के परिणाम हैं। इन्हीं नियमों का पालन करते हुए सही रूप में सही स्थान पर उत्पाद को उपभोक्ता तक पहुंचाया जाता है। मार्केटिंग की विशेषताएं। सबसे पहले ये मानवीय क्रिया। यह मानवीय क्रिया है क्योंकि इसका संचालन मनुष्यों द्वारा किया जाता है। आर्थिक क्रिया। यह आर्थिक क्रिया भी है क्योंकि इसका प्रयोग लाभ अर्जित करने के लिए किया जाता है। सामाजिक क्रिया। यह सामाजिक क्रिया भी है क्योंकि यह कार्य समाज में रहकर समाज के लिए किया जाता है। विपणन का आधार विनिमय। विनिमय का अर्थ है लेन देन और इसके बिना विपणन अर्थात मार्केटिंग संभव नहीं है। उपभोक्ता प्रधान क्रिया। मार्केटिंग सारी क्रियाएं उपभोक्ता की आवश्यकता, रुचि व फैशन आदि को ध्यान में रखकर की जाती है। सृजनात्मक क्रिया। यह एक सृजनात्मक क्रिया भी है क्योंकि इससे उत्पाद मूल्यवान हो जाता है। इसमें कच्चे माल को रूप, आकार व प्रकार में परिवर्तित करके उपयोगी बनाया जाता है। सार्वभौमिक क्रिया। व्यक्ति किसी भी धर्म या संस्कृति का हो या किसी भी देश का हो, यह कार्य सभी जगह किया जाता है। गतिशील प्रक्रिया। मार्केटिंग की प्रक्रिया कभी बंद नहीं होती है, यह सदैव चलती रहती है, अर्थात यह एक सतत और निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है।
विभिन्न कार्यों की प्रक्रिया, इसमें उत्पादन, नियोजन, अनुसंधान, मूल्य निर्धारण, भंडारण, वितरण, विज्ञापन, विक्रय संवर्धन आदि कार्य संपन्न किए जाते हैं। मार्केटिंग के उद्देश्य, उद्योग में निर्मित वस्तु के बाजार में बिकने की संभावना का पता लगाना। दूसरा है बाजार में उत्पाद की मांग व आपूर्ति का पता लगाना। नेक्स्ट है अपने माल की कमियों व उपभोक्ताओं की बदलती मांग का अध्ययन करना, जिससे माल में आवश्यकता अनुसार सुधार करके बाजार में अपनी स्थिति बनाए रखी जा सके तथा उसमें सुधार किया जा सके। नेक्स्ट है बाजार में माल की स्थिति व प्रतिष्ठा का पता लगाना, उसके बारे में उपभोक्ता की प्रतिक्रिया का पता लगाना। अपने माल से संबंधित बाजार के विषय में सूचनाएं एवं तथ्य एकत्रित करना। नेक्स्ट, माल विक्रय के संबंध में बाजार में आने वाली कठिनाइयों का पता लगाना, जिससे समय रहते आवश्यक कदम उठाए जा सकें। और लास्ट है नए नए ग्राहक बनाना और वर्तमान ग्राहकों को बनाए रखना। मार्केटिंग की बात करने से पहले हम बात करेंगे बाजार सर्वेक्षण के चरण, steps of market survey. Marketing के लिए मार्केट सर्वे करना अत्यंत आवश्यक होता है। इसके निम्नलिखित चरण हैं। पहला है planning of survey, next collection of data, next analysis of data, next presentation of data. Planning of survey का मतलब है योजना बनाना सर्वे करने के लिए, फिर डेटा कलेक्शन करना, इकट्ठे करना, फिर उन डेटा का विश्लेषण करना और उन, उसके आधार पर प्रेजेंटेशन तैयार करना। मार्केट सर्वे के दौरान बाजार का अध्ययन करके प्रस्तावित उद्योग में निर्मित वस्तु की मांग में खपत का अध्ययन किया जाता है, जिससे ये पता लगता है कि उद्योग की स्थापना लाभकारी है। एक सफल व्यवसायी को बाजार का अच्छा ज्ञान होना चाहिए और उस पर अपनी पकड़ बनाए रखनी चाहिए। अब हम बात करेंगे MARKETING OF COSMETICS। इस क्षेत्र में बहुत अधिक प्रतिस्पर्धा है और प्रोडक्ट की मार्केटिंग करना भी आवश्यक है, इसलिए ये सबसे कठिन कार्य है। इसमें जनता को उत्पाद के बारे में जागरूक करने की आवश्यकता होती है और उन्हें यह भी समझाना पड़ता है कि आपका प्रोडक्ट अन्य प्रोडक्ट से बेहतर है। इसलिए मार्केटिंग का कार्य एक कठिन कार्य है। MARKETING OF COSMETICS के छह प्रमुख घटक हैं, जिन्हें सिक्स पी के नाम से जाना जाता है। मार्केटिंग के सिक्स पी। कॉस्मेटिक की मार्केटिंग करते समय छह बातों का ध्यान रखना पड़ता है। इन्हें मार्केटिंग के छह पी के नाम से जाना जाता है। यह इस प्रकार हैं। फर्स्ट है प्रोडक्ट, सेकंड है प्राइस, थर्ड है प्लेस, फोर्थ है प्रमोशन, फिफ्थ है पीपल और सिक्स्थ है प्रोसेस। अब हम इन छह घटकों के बारे में बात करेंगे।
सबसे पहला घटक है प्रोडक्ट। इससे ये तात्पर्य है कि यदि कोई प्रोडक्ट ग्राहक ग्राहकों तक पहुंचाना है तो उसकी पैकेजिंग, लेबलिंग एंड क्वालिटी सभी बातों का ध्यान रखना आवश्यक होता है। फर्स्ट है पैकिंग। पैकिंग मार्केटिंग का एक प्रमुख हिस्सा है। अधिकांश उपभोक्ता कॉस्मेटिक प्रोडक्ट खरीदते समय पैकिंग से प्रभावित होते हैं। इसके लिए एक पेशेवर डिज़ाइन कर डिज़ाइनर की तरह काम करना चाहिए जिससे ग्राहकों का ध्यान आकर्षित हो। इसमें निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। पहला है पैकिंग आकर्षक व प्रभावी हो। सेकंड है प्रोडक्ट को खोलने व पुनः प्रयोग करने के दौरान सुविधा प्रदान करे। नेक्स्ट है उत्पाद किफ़ायती हो। और लास्ट, यदि उत्पाद ऐसा है कि ग्राहक के लिए वह थोड़ी मात्रा में आवश्यक है तो उसकी पैकिंग उसी के अनुसार रखनी चाहिए। जैसे लिप बाम की पैकिंग आठ या दस ग्राम की रखनी चाहिए। यदि सौ या पाँच सौ ग्राम की पैकिंग करते हैं तो ग्राहक नहीं खरीदेगा। अतः ग्राहक की आवश्यकता का ज्ञान होना आवश्यक है। लेबलिंग, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट की लेबलिंग को एफडीए द्वारा नियंत्रित किया जाता है, इसलिए लेबलिंग नियमों की नियमों की सावधानीपूर्वक समीक्षा करके नियमों का पालन करना चाहिए और कानून कानूनी शर्तों का ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट है क्वालिटी, गुणवत्ता। यदि उत्पाद अच्छा है तो ग्राहक अपने आप बनते जाते हैं। क्वालिटी के लिए ब्रांड शब्द का उपयोग किया जाता है। इसके अंतर्गत एक नाम, शब्द, डिज़ाइन या प्रतीक या अन्य कोई विशेषता जो किसी उत्पाद को प्रतिस्पर्धा से अलग करता है। जैसे कॉस्मेटिक में ब्रांड मैक, लैक्मे, कल कवरगर्ल, क्रायोलान, शहनाज, बायोटेक आदि जो कि नाम से ही बिकते हैं। ब्रांड के कई लाभ हैं, जैसे एक कंपनी के उत्पाद को दूसरी कंपनी के उत्पाद से अलग करता है, गुणवत्ता के लिए विज्ञापन का कार्य करता है, उपभोक्ता और निर्माता दोनों को सुरक्षित करता है और नए उत्पाद को बाजार में उतारने में काम आता है। सेकंड पॉइंट है प्राइस, मूल्य या कीमत। प्राइस वस्तु की वह कीमत होती है जो ग्राहक वस्तु के बदले प्रदान करता है। प्राइस तय करते समय मार्केट में उपलब्ध प्रतिस्पर्धा का ध्यान रखना पड़ता है, परंतु यदि उत्पाद बेस्ट एंड यूनिक है तो हम मनमाना लाभ कमा सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे ऑडी कार की कीमत बहुत ज़्यादा है, परंतु इसका टारगेट मार्केट अलग है, इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता है, परंतु साधारण तौर पर ध्यान रखना पड़ता है। यह मूल्य वस्तु की उपयोगिता से निर्धारित होता है कि ग्राहक उस वस्तु के कितने पैसे देने को तैयार है। मूल्य निर्धारण का उद्देश्य यह है कि इससे बिक्री बढ़ती है और लाभ बढ़ता है और प्रतिस्पर्धा मिलती है। मूल्य निर्धारण के लिए सामान्यतः दो नीतियों का सहारा लिया जाता है। पहला है मलाई उतारना नीति और दूसरा है बाजार भेदन नीति।
मलाई उतारना नीति। इस नीति के अंतर्गत उत्पाद का मूल्य निर्धारित करते समय उस वस्तु के उत्पादन में आने वाली लागत को ध्यान में रखा जाता है, बल्कि ध्यान में नहीं रखा जाता है, बल्कि अधिकतम मूल्य निर्धारित करके बाजार की मलाई उतारने का प्रयास किया जाता है। यह नीति निम्न दशाओं में उपयोगी होती है, जैसे उत्पाद नया है और इस प्रकार का कोई अन्य उत्पाद बाजार में उपलब्ध नहीं है। दूसरा, उत्पाद विलासिता से संबंधित है क्योंकि उच्च वर्ग के लोग कीमत के प्रति संवेदनशील नहीं होते हैं। उस समय आप इस नीति का प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा है बाजार भेदन नीति। इस नीति के अंतर्गत प्रारंभ में वस्तु का मूल्य लागत के बराबर और कभी-कभी तो लागत से भी कम करके धीरे-धीरे बाजार पर कब्जा करने की नीति अपनाई जाती है। जब वस्तु के स्थायी स्थायी ग्राहक बन जाते हैं या लोगों की उस वस्तु के प्रति आदत हो जाती है और वस्तु प्रसिद्ध हो जाती है तो धीरे-धीरे मूल्य बढ़ाया जाता है, जिससे ग्राहकों को आभास भी नहीं हो पाता। यह नीति निम्नलिखित दशाओं में उपयोगी होती है। फर्स्ट है, उत्पाद के कई ब्रांड पहले से ही बाजार में उपलब्ध हैं और बहुत अधिक प्रतिस्पर्धा या कंपटीशन है। दूसरा है, उत्पाद कम आय वर्ग से संबंधित है। नेक्स्ट, उस उत्पाद का भारी मात्रा में उत्पादन हो रहा हो और अनुसंधान आदि पर कोई भी व्यय नहीं हुआ हो। थर्ड पॉइंट है प्लेस, स्थान। जगह वह है जहां आपको अपना उत्पाद बेचना है। वर्तमान समय प्रतिस्पर्धा का है, इसलिए अपना लक्ष्य तय करें और बाजार निर्धारित करें। उदाहरण के लिए यदि आपका उत्पाद एक एंटी रिंकल क्रीम है तो आपका लक्ष्य बाजार में 40 ब्यूटी पार्लर और सलून हो सकते हैं जहां आप अपना प्रोडक्ट बेच सकते हैं। उत्पाद को बेचने के कई चैनल भी हैं, जैसे निर्माता से डायरेक्ट ग्राहक, निर्माता से थोक व्यापारी होलसेलर, उससे खुदरा व्यापारी रिटेलर और फिर ग्राहक, निर्माता से एजेंट और उससे ग्राहक, जैसे एमवे के प्रोडक्ट। फ्रेंचाइजी, यह किसी विशेष क्षेत्र में कंपनी की वस्तुएं बेचने या उपलब्ध कराने की औपचारिक अनुमति होती है। ऑनलाइन मार्केटिंग। फोर्थ है प्रमोशन, संवर्धन। संवर्धन का अर्थ है प्रोत्साहित करना, या हम यूँ भी कह सकते हैं कि विक्रय वृद्धि में सहायता देने वाली प्रतिक्रिया संवर्धन है। इसके कई तरीके हैं, जैसे विज्ञापन करना। इसमें प्रिंट मीडिया विज्ञापन प्रभावशाली होते हैं। इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया जैसे टीवी और रेडियो पर विज्ञापन, सोशल मीडिया नेटवर्किंग, स्वयं की वेबसाइट स्थापित कर सकते हैं, पैम्पलेट्स छपवा कर और फ्री सैंपल प्रोडक्ट के बांटकर विज्ञापन कर सकते हैं। अगर प्रोडक्ट अच्छा है तो कई ग्राहक बन जाएंगे। इन सब विधियों का प्रयोग करके व्यापार को बेहतर पहचान दिलवा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है पीपल, व्यक्ति या लोग। यहाँ पीपल का अर्थ निर्माता से लेकर workers, supplier, wholesalers, distributors, agents और ग्राहक सभी से है। यह सभी व्यापार में टीम का एक हिस्सा है और व्यापार की सफलता में इन सभी का महत्वपूर्ण योगदान होता है। लास्ट है प्रोसेस, प्रक्रिया। मार्केटिंग में प्रोसेस एक अहम हिस्सा है। इसमें समय पर नया स्टॉक ऑर्डर करना, समय पर ग्राहकों तक उत्पाद पहुंचाना, ग्राहकों से फीडबैक लेना और एनालिसिस करना और उन कमियों को दूर करने का प्रयास करना सब सम्मिलित होते हैं। इनमें से कहीं भी गड़बड़ी होने पर मार्केट और बिजनेस दोनों ही प्रभावित होते हैं। इसलिए मार्केटिंग करते समय प्रोसेस पर विशेष ध्यान देने की आवश्यकता होती है, तभी मार्केटिंग में सफलता प्राप्त हो सकती है। Thank you.